असलालेकुम दोस्तो वेलकम बैक टू मैं चैनल रुगईया डायरीस तो आज मैं आप लोगों के लिए वीडियो लेकर आई हूँ कि रमजान मंद के लिए हम लोगों ने क्या क्या शॉपिंग की है जैसे मैंने डिलाइंस और डिमाट दोनों जगा का वीडियो अपने चैनल क करीदी हूँ और लोकल शॉप से भी तो आप ये वीडियो एंड तक पुरा जरूर देखिएगा कि हो सकता है आप कुछ भूल रहे हो तो ये वीडियो देखकर आपको याद आ जाए तो चलिए बिना किसी देरी के आज का वीडियो स्टार्ट करते हूँ ये सबसे पहले टैंग लिये थे मैंगो फ्लेवर का जो अभी रमजान में डिवांट पेस पे अच्छा खासा ओफर चल रहा है शायद ये वन सेवंटी फाई का पड़ा था उसके बाद ये चीज अमुल की चीज लिये थे हम लोगों ने ये कुछ एक सो नौ की पड़ी थी और ये इसका जो रियल प्राइज है कुछ 140 है पड़ी कि एक सो नौ की पड़ी थी तो इस पे भी अच्छा खासा डिस्काउंट चल रहा है भी और ये बटर लिये थे नुट्रलाइट का ये 235 का था वसे मैं भी सबका प्राइज बताने जाओंगी तो वीडियो बहुत जा का सवयां पे तो ये 50 रुपीज की पड़ी तो मुझे ट्राइज करना था कि अगर ये अच्छी रहती है रमजान में कभी बना कर हम दोने शिर्खुमा वैसे इससे जाधा बनता है तो वही मुझे ट्राइज करना था कि अच्छा है कि ये नहीं इसलिए मैंने ये एक ही पर पीस में हम लोगों को दोनों मिल गया था ये टीश्यू पेपर भी पर्चिस किये थे ये बाइवन गैट वन का इस पे तो हमेशा ही ओफर रहता है तो ये भी लिए थे जैसे भजिया तलने के बाद तेल सोक करने के लिए या समूसर के लिए तो हम लोगों ने या रस्तोख होती ही होती है तो मैंने रुवजा की ये तीन बॉटल पर्चेस की हूँ ये 155 की एक बॉटल पड़ी थी और हम लोग अफ्तारी में रुवजा के बिना शायद कोई भी जल्दी रहने ही पाता होगा और ये एक जरूरी चीज है रमजान में और मैंने ये तीन सॉस लिये थ हो और ये वाला सबसे बैस है हम लोग कम से कम 10 से 15 साल से यही वाला ब्रैंड यूज कर रहे हैं शेजवान चेटनी ली थी ये बहुत अच्छी होती है ये 129 की पड़ी थी मुझे जिसका जिसका प्राइस याद होगा मैं वो शेयर कर दूंगी और सबका तो मुझे याद न रोटी पे चॉकलेट सीरप लगा के दे दू तो खा ले तभी दूफैर में अक्सर खाना नहीं बनेगा तो उसके सब्टिट्यूट के लिए तो मैंने ये आइटम उसके लिए लिए हो मैंने उसके बाद ये घी लिये थे ये बहुत जरूरी रहता है जैसे हम लोग के रमज ही ली थी क्योंकि मैं बागी सोची हूं कि मैं घर पर बनाऊंगी इसकी वज़े से मैंने सिर्फ ये आदा ही लिए चीज को बहुत ही ज़्याद होती है चटनी के साथ हमें कैचप भी चाहिए होता है तो ये इस ब्रैंड पे वाइवन गेट वन का उफर चल रहा था ओपर पड़ा है ये दोनों तो मैं इसले ले ली क्योंकि रमजान में 30 रोजे में अकसर इसकी जरूरत पढ़ती ही है तो लगी जाता है क्योंकि भजिये समूसी ये सब तो बहुत ज़ादा रमजान में बनते ही है गर भी पूचिस की थी ये कुछ ना 38.50 फिर पर केजी थी जादा नहीं लिए कि वहां से लाना भी तो थोड़ा मुश्किल हो जाता इसके बाद मैंने यह 111 रुपय पर केजी थी तो यह वन केजी भी नहीं हुआ दही वड़ा बनाने के लिए या डो साइटली का आइटम बनाने के लिए ज़रूर चाहिए होता है जादा नहीं लगता इसलिए मैंने यह कम ही पर्चेस की थी इसके बाद यह चाय पती यह तो सिफ रमजान में नहीं हम सब के घरों में साल भड के लिए चाहिए होता है तो हमनों टाटा ब्रैंड की यूज़ करते हैं तो यह ली थी इस पे यह 550 की है पर कुछ 390 रुपीस की मिली थी मुझे उस इसकी वज़े से मैंने पर्चेस की थी यह 209 की मिली थी मुझे इसकी फन फूड की इस वश ले ली थी मैंने क्योंकि इस पे भी अच्छा ओपर चल रहा था बाइवन गेट वन फ्री का ओपर था तो कुछ यह शायद 300 के आसपास है तो यह 150 का पड़ा था और यह बॉटल इसकी ले ली थी और बाद में हम लोगों ने अभी यह ब्रश भी और मैंने यह ब्रश का भी सेट ली थी आईजा के लिए और हम लोगों के लिए और अगर यह सारे जो चीजे हैं हम लोगों ने दिमार्ट से पर्चेस की थी अगर इसका आपको देखना है कि दिमार्ट में स्मार्ट से पर्चेस की थी मैंने उसका वीडियो भी अपने चैनल पर अपलोड की हूँ तो आप लोग जांके देख सकते हो लाइन से ज्यादा शॉपिंग इसमें नी की थी कि मुझे उसके बाद नहीं जाना था तो मैं जितना केरी कर सकती थी मैंने बस उतना ही लेती तो हाना के मसाले लीती जो बाइटू पे एक वन फ्री था बट अगर हम लोग एक भी लेने जाएंगे तो वो उससाब से ही प्राइस कट करते हैं तो यह 45 का था तो कुछ 35 का 30 रूपीस का सौरी 30 या 31 रूपीस का हम लोगों को एक पड़ता है तो इस तरह से वो लोग मैंगो फ्लेवर लीती उसके बाद गार्लिक जिंजर और गार्लिक पेस्ट ये भी बहुत जादा ही लगता है तो मैंने ये भी पर्चिस कर ली थी बाकी तो हम लोग प्रैशी यूज करते हैं ये जस्ट मैंने ऐसी ही ले ली थी कभी एमेर्जनसी रहे टाइम कम रहे तो हम भाजी जादा पसंद आती है और उसके बाद ये पैप सुडेंट लिए थी जो 99 रुपीस का मुझे बहुत अच्छा उपर लगा था ये दो था और काफी अच्छा भी ब्रैंड है तो मैंने ये पर्चेस कर ली थी और ये बास्किट मैंने ली थी मुझे ये अभी फ्रीज क्या होता है रमजान में फ्रीज में जादा चीजे स्टॉर करने के लिए चाहिए होता है तो मैंने ये तीन बास्किट 99 रुपीस के ली थी जैसे अगर हम लोग मिर्ची रख दे नमांटर रख दे या कोई भी चीजे भी समाल सजा के रख दे तो एकी जगा पे हो जाएगा कि रमजान में ये सब रमजान के लिए हम लोगों ने लिये है तो सबसे पहले ये वन के जी बदाम लिये थे हम लोगों कुछ बनाना था इसके लिए तो ये वन के जी बदाम लिये थे पर मुझे इतना पता है कि अब बुकों महंगा पढ़ गया था दीमाट और रिलाइंस पर केजी पड़ा था तो यह एक लिये थे तो आप लोग पहले प्राइस पता कर लीजेगा फिरी लीजेगा इसके बाद यह हाफ केजी काजू लिये थे क्योंकि हम लोग जो भी उपिसाइड के होंगे उनको पता होगा कि यह सब ड्राइफ रूट्स को भीगा कर एक तुर्र बनाई जाती है तो वो हम लोग रमजान में कुछ दिन दस रोजा पंदरा रोजा वो ही पीते हैं कि एनर्जी रहे उसके बाद यह वाइट तिल लिये थे इसका ज़्यादा इस्सेमाल नहीं होता है इसे थोड़ा ही लिये थे और यह चुहाड़ा तुर्री बनाने के लिए यह चार से पांच भिगाने पड़ते हैं और यह अबुने जब ऐसी ही लिये थे मैंने बहुत पहले बोली थे अबु लेकर आएगा मैं इसको भिगाओके खाऊंगे तो अब भी लेकर आये तो जब यह भी यह थोड़ा उमनों ने यूज कर लिये थे किसी ना किसी स्वीट कि सीड रहती है शायद या किसकी है मुझे इसका नाम नहीं बता यह इंजीर लिये ते यह अब्बू को चाहिए रहता है तो यह अब्बू ऐसी कुछ मेडिसिन की तौर पे खा रहे हैं तो इस ते लिए ते रमजान में थोड़ा ताकत भी रहे और अगें यह चुआड़ा भ अभी प्राइज नहीं पता है सिफ मुझे बदाम का पता है क्योंकि मैंने अब्बू को बताई थी कि डिमाट में हमें थोड़ा और सस्का मिलता है तो डिमाट में अभी 312 रुपय का हाफ केजी का प्राइज चल रहा है मुझे याद है तना इसके लावा अभी मुझे और थोड़े बहुत समाल लेना बाकी है जैसे मैंने वेजिटेबल्स जितनी है जैसे प्यास टमाटर ये सारी चीज़े भी मैं 2-3 दिन पहले ही स्टोर करूंगे कि थोड़ा फ्रेश मिल जाए और साथ में जो वटाना चना भी हम लोगों के घर में डेली बनता है तो वो भी ल जरूर बताईएगा कि इसमें आपके घरों में क्या क्या रमजान में बनता है तो चलिए मिलते हैं मेरे नेक्स वीडियो में जब तक के लिए अल्ला हाफीज ये वीडियो अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजेगा और मुझे दूआओं में याद रखिएगा